PATNA में हवाई जहाज की वजह से अचानक ट्रैफिक जाम हो गया। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। सबसे पहले वो VIDEO दिखाते हैं जिसकी वजह से PATNA में ट्रैफिक जाम हो गया। विमान की वजह से ट्रैफिक जाम हो गया। तो तस्वीरें आप देखिए, PATNA की तस्वीर है और जिस तरह से हवाई जहाज ने रास्ता रोक दिया है, सड़क रोक दिया है। अब आप सोच रहे हैं भाई कि विमान आखिर सड़क पर क्या कर रहा है, विमान को तो हवा में उड़ान भरना चाहिए। दरअसल ये विमान बड़ी दूर से आ रहा है और सड़क के रास्ते ही आ रहा है और जगह-जगह टोल प्लाजा पर टैक्स भी भरते आ रहा है। विमान जो हवा में उड़ान भरना चाहिए वो जमीन पर चल रहा है और टोल प्लाजा पर टैक्स भर रहा है। PATNA में पहुंचकर तो इसने ट्रैफिक भी जाम कर दिया। तस्वीरें आपने देख ली, आपको पूरी बात बता देते हैं। ये हवाई जहाज का जो आपको दिख रहा है, कई सारे टोल प्लाजा से होते हुए अजमेर जा रहा था। ये हवाई जहाज PATNA होकर अजमेर जा रहा था, इसी दौरान फंस गया। PATNA में भारी फजीहत हो गई सड़क पर। तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये अजमेर जा रहा था, सड़क मार्ग से जा रहा था और Air India का ये हवाई जहाज है। और सड़क पर लोगों ने देखा तो आश्चर्यचकित रह गए लोग कि आखिर विमान सड़क पर सड़क सड़क कर क्यों जा रहा है। तो दरअसल PATNA के नेशनल हाईवे 30 पर दीदारगंज टोल प्लाजा के पास Air India का विमान ट्रक पर लोड था और अजमेर जा रहा था और Air India के इस विमान के स्क्रैप को ट्रक पर लोड करके ले जाया जा रहा था। उसी दौरान ट्रैफिक जाम हो गया। दरअसल ये विमान का स्क्रैप है, विमान जो है उसका जो स्क्रैप था ये ट्रक पर लोड करके ले जाया जा रहा था, पर देखने में बिल्कुल विमान की शक्ल का था और इसे PATNA से वाया अजमेर ले जाया जा रहा था। आपको बताएं कि जाट गोल्डन ट्रांसपोर्ट अजमेर की ट्रक पर Air India का स्क्रैप जहाज लोड था। सड़क मार्ग से इस स्क्रैप यानी टूटे हुए हवाई जहाज को अजमेर की तरफ ले जाया जा रहा था। PATNA के दीदारगंज टोल प्लाजा के पास सड़क चौड़ी होने के कारण ड्राइवर ट्रक को घुमाने की कोशिश करने लगा और इस वजह से पूरा के पूरा जाम लग गया, यातायात बाधित हो गया। आप देख भी सकते हैं VIDEO में, इतना बड़ा विमान है, ट्रक पर लदा है, ट्रक भी काफी लंबा है, सड़क चौड़ी है, तो ऐसे में ट्रक चालक ने सोचा यहीं से घुमा लेते हैं, लेकिन फंस गया मामला, क्योंकि विमान काफी लंबा है, बड़ा सा उसका स्क्रैप है। वैसी स्थिति में मामला फंस गया, सड़क पर ट्रैफिक जाम की स्थिति आ गई और टोल प्लाजा के पास, दीदारगंज टोल प्लाजा के पास काफी देर तक जाम लगा रहा और इसके बाद ट्रक को काफी घूमने में दिक्कतें हुई, लेकिन लोगों को खूब मजा आ रहा था। इस दौरान जब उन्होंने विमान को सड़क पर देखा तो दे दनादन सेल्फी लेने लगे। जी हाँ, सेल्फी खींचने लगे विमान के साथ। शायद उसे अपने Facebook प्रोफाइल पर अपलोड करेंगे और दिखाएंगे कि उन वो विमान में के सामने साथ में फोटो ले रहे हैं। हो सकता है उन्होंने उड़ान भी भरी हो, ऐसा लोग सोचें। तो जहां जहां से ये गुजरा वहां वहां लोगों ने आंख फाड़ फाड़ कर इसे देखा और PATNA में तो इस विमान ने सड़क जाम कर दिया। PATNA से अजमेर ले जाया जा रहा था और बताया जा रहा है कि ये कहीं और पहले से ही आ रहा था और उसके बाद इसे अजमेर की तरफ भेजा जा रहा था, लेकिन रास्ते में जिस तरह से ट्रक ड्राइवर ने सोचा कि ट्रक को मुड़ा लेते हैं यहाँ से, लेकिन मुड़ने में ही सारा खेल हो गया और सड़क जाम कर दिया हवाई जहाज ने। विमान ने जो सड़क जिसने जाम किया वो हवा में उड़ता है, लेकिन हवा में उड़ना छोड़ वो सड़क पर था और सड़क पूरी तरह जाम हो गया PATNA में। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।